असलाम अलेकुम नमस्कार और मैं हूँ आपका दोफ जीत थाकूँ और इस पर फिर आपका स्वादब करना हूँ आपके अपने चनल स्कीन स्कीन में और हम खड़े हुआ है डोंगे उली महाराष्ट बेटा भाई के पास बेटा भाई के कभूत्रों का थीसरा पार्ट लेकर दोस्तों इस पहले वाले पार्ट में आपको दुबास कभूतर रिखाए और आपको कैसे लगे आप जरूर आपकी जो आपने कमेंट्स जी उसके लिए बहुत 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 शुक्री है तो अभी बेटा भाई क्या दिखाने वाज है अभी बेजा कलपर है बेदा कलपर है अभी और जाने बहुत क्या क्या है मैं तो समझ निवारा है तोड़ी देर में तोड़ी है दिने कभूतर है बहुत क्या दिखाओ और क्या रगू एक दिखाने लाएग हो सारे कभूतर जाने अगर मैं 700 कभूतर की शूट करने यहां पर तो 7 महीं लग जाएंगे मुझे 10-15 तो बैटा बएशाथ मैंने रख लेगा आप मुझे अपने घर के प्यार ऐसे ही है और प्रूचरबाजी में आपका जो प्यार है आपके जो अच्छे दोस्त है अमेशा उनका साथ ऐसे निभाई है जिसे भाई की तर और कभी भी अपने अच्छे दोस्त का साथ मत आप साथ में रहें लेकिन बुरे समय में आप धरूर उनकी है तो बड़े वक्त पर पर बाया पूरा पर आप लेने जाएंगे तो इसकी खास बात आपको एक नजर आएगी यह इस कंबलवाले कंदुम में पूरी बॉरी बॉडी ऑइट और गुतिर को लेक हुझे बहुत सब्सक्राइबla g घृट है और यकली ःससा सब्सक्रार बहुत है और एक ने भाई हमारे साथ जुड़के आपका नाम संदीप कभूतर का बहुत अच्छा शोग करते हैं यहां पर बेटा भाई के पास नहीं शोग करते हैं संदीप स्वागत है आपके हमारी चैनल पर और यह देखे भाई यह है संबल वाला कल्दुमा का बुटर बहुत सारे लोगों को संबल वाले देखने थे भाई देख लिजए संबल वाले कल्दुम्य है तो इनकी उडान तो बेतहाशा होती है अबैटा बहाई आपने उड़ा यह कभूतर संबल वाले कल रहे बहुत पुछ पास ही उनका बुटर को बोला को बहुत अच्छे उड़ते हैं जड़ से कट गया तो आपको कुछी ने मिलने वाला है, हाँ, आपके पास अगर पत्ते हैं, तो पत्ते किजने टूट जाए, अगर जड़ सलामत बोलते हैं, तो पत्ते हजार मिल जाएंगे, तो आप जड़ को सालामत रखें भाई, तो ये है संबल वाले कल्दुमे की काली पूछ, ये देखे लिए भाई, और ये देख लिए इसके पंजे, और बात ये बारी आजाते हैं, मादिन की, ये है इसके मादिन, इसकी सबसे पहले पूछ दिखा देता हूँ, ये देखे चोटी पूछ, और ये देख लिए इसके पंजे, और आ जाते हैं, इसके पंखों पे, तो ये देखे इसके मिले हुए पंख आपको दिखाने की कुछ कर रहा हूं यह देखिए और यह देख लीजिए इसकी आइस जो कि धूप अभी नहीं है लेकिन तब भी इसकी आँख देखिए कितनी चमक रही और भार की तरफ है इसकी आँख सीर इसका चपता है चोच इसकी ब्लैक है और बंजे भी लगबख ब्राउनीश है और अब जोड़ा आपको एक बार इसके नर्व और भाई बारी आ जाती है कब कल्दुमें तो देख लेए अब यह देख लीजिए आप लल्दुमें जो रेड टेल की कभूतर जिनको बोलते हैं लल्दुमें लल्पर है वह यह कभूतर बार आती है नर्व की सब्सक्राइब यह देख लिए नर्व के पंजे लिए पंजे और यह देख लिए पूछ बिल्कुल बंद है यह देखें यह पूछ दिखाते था हूं इसके पंग यह दिखिए इसके पंग चुकि अभी आ रहे हैं तो बेटा बाई इनको पंग दिये पंग दिया तो ब्रिविंग पर रख दिया है और एक बार आपको केच की सेटिंग में पता दूंगा अंदर से केच की सेटिंग वह कैसी है अब आ जाते हैं इसकी वाइट कलर की जो आइस है उसको देख लीजिए आप और मजे लीजे बाई और कमेंट्स अगर आप नहीं क बाई करेंगे इतना मैं अपने आप में सुधार और लाने के कोशिश करूंगा और यह देखिए यह मादी यह मादी की वाइट आइस और वाइट चोच वाइट आईस और यह है लल्परी यह देखिए इस जो पांच पंक है शाही पंक वह लाल कलर में गोल्डन कलर में और इसकी पूच देख लीजे यह देखिए और यह देखिए इसके पंज पूरा जोड़ा चोड़के बता जिए और भाई ये है कल्दुम्य कलपर इलाबादी इलाबाद की नसल ये देख लीजिए साइज में भी बहुत जबरदर सोते हैं कभूतर तो ये देखें इस कभूतर को आप एक बार जूम करके पेर को ही दिखा दीजिए आप माशालला बह सब्सक्थ आपको मादी की नर कीजिए दिखा देता हूं और ये बहुत कोराणी पूरणी ये इलावादी कल्दुम्म마 से निकली हुए उसका सभूत अगर आपको चाहिए तो मैं दिखा देता हम उसका सभूत इसका सबूत ये देखिए, इसका सीना भरा हुआ है काले बालो से, ये है इलावादी कल्दुम्मे कल्परे, जो कि कल्दुम्मे मैं से ही निकले हुई नसल है, ये देखिए, ये इसके पंक है, तो रेकी मानिए भाई, ये कबुदर बहुत जबर्दस उड़ते हैं, इसके पंक है, ये देखिए, इसके मादी है, कितना छोटी देखिए, पलक कर रही है, अगर आप देख रहे होंगे, अगर आपको दिख रहा होगा, और अगर इसका बूतरी को धूप में दिखाते हैं, तो वाइड दूथ की जिसे आंथ चमकती भाई, इसकी, ये दिखिए इसके पंक है, पूज भी देख लिए, बिल्कुल बंद, ये इसके पंज़े है, हमत भाई, एक दिखिए, और भाई, जहां बात आगी, निल्डुमे कल्दुम्नों की, अब ये एक डिफरेंट कलर में आपको कबूतर दिखा रहा हूँ, ये है आभी, और ये कबूतर जो न मैं देख लिजे, आप ये देखिए, इसका साइस, कितना बड़ा साइस का कबूतर है, और गरतन तो भी पीछे की तरह पने तो और लंबा हो जाता, सबसे पहले इसके पंक दिखा देता हूँ, आपको कि अगर फंक चोड़े करता है, तो कितने बड़ा होता है कबूतर, ये और ये और गहले बरिद है, ये देखिए, क्या बाद है माशाला है, फोछ सुन्दर कबूतर, बहुत क्यारा कलर है, ये इसका कलर रेख लीजे आप एक बार, उनको बिते है कास्ट, आप्भी कबूतर, पंजे देख लीजे, इसके पंजे, इसके पंजे, यहाँ पर अगर जो है कि यहां से लेकर अगर पूरे मिले हुए होग तो कभूतर घर का बहुत पक्का होता है यह भी जो मादि की जो साइज है जितना लंबा कभूतर उसको इतनी चोटी दालें है मोगए तो बच्चे आपको मिलेंगे में डॉं जाववना होटी है तो वहीं ज्यादा बड़ा नर्रोड चोटी मादी लगा यह तक है यह है है आधी कि इस अब इसे बंद कर्न को कि अगर आप राप करें तो आपको महसूस होना चीए कुर्दुरा पन तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ और एकदम स्लिप हो रहे हैं पंजे एकदम नर्मी से अगर कभूतर के हाथ पंजे आपके यहां से निकल जा रहे हैं आपका उंगली गुजर जा रहे हैं तो सब्सक्राइब करें लोग जो अभी कभूतर बना रहे हैं हर वेराइटी में आपको कभूतर देंगे को मिल रहा है अभी तो जो चाहिए आपको सब मिल जाएगा बस आपको दिमाग लगाना पड़ेगा आपका खुद का यह देखिए यह कभूतर निल दुम्मा कभूतर है यह जो कि बैदाक कभूतरों में से बने हुए हैं इसके पंटे हैं तो यह कि दुमनिल दुम्मे क्यों बोलते हैं इनको यह देखिए बलेक कलर का इनको आपको कॉर्णर देखिए उसके बाद में वाइट होते हुए आ रहा है तो थोड़ा स्काइब ब्लू कलर का आ जाता है इसके लिए इनको निल्दुम्मे कहा जाता है उसकी मादी जो है कबुद्रों की जो पेर सेट की हुए है वह इतने जबर्दस सेट की हुए है कि माशालला बोलने की जरूरत नहीं है कमी निकाले कहां भाई सबकुछ एक दंबर एक नंबर की चीज़े हैं सबकुछ यह देखें मादी की साइस कितनी चोटी मादी है यह देखिए पेटा भाई क्या है रिकॉर्ड इनका कबुद्रों का कितनी देर तो बुड़े हुए है यह जो कबुद्र है ना मेरा शाम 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 तक उड़ा हुआ का निरदुमा कबुद्र इससे पहले आपको दिखा है शाम तक उड़ा हुआ है इसको गमाना नहीं चाहता हूँ यह ब्लड लान जो मेरा है इनके बच्चें उडाए आपने वही बात है उड़ते हैं वही देर तक कि बात है और तो इसकी माधी देख लिए आप इतने साल की होगी है माधी यह लगबक कम से कम चार साल हो गये गए यह अन्ट ने वामें भंबे से लायता है अच्छा मुम्बे यह भी देख लिए निल्दुम्मी क्यों है यह देखिए इसके नर से ज़्यादा निल्दुम्मी है माधी एक्चली नर के जो कोरे तोड़े ब्लैक है इसके धल के ब्लैक है और यह देख लीजिए इसके पंजे और भाई यह है लास्ट आज का जोड़ जोकी है बेदाक का भूतर और माधी जो है वो है ब्लैक कलर के रिंग्स में और नर जो है वो है वाइट कलर के रिंग्स में रिंग्स का मतलब होती पलके अगर आप पलकों की बात करें तो यह नर जो है वेदाक इसकी जो पलके है वो भी वाइट कलर में है देखें वाइट चोच वाइट पलके अगर आप बात करें तो वाइट चोच है लेकिन पलके काली आ गई तो कबूतरी के आँखों का जो बे ने लेकिन उसके लिए अब यह जो गबूतर यह गंप्लीट बोल सकते हैं इसको बैदाग है और इसकी जो पलकें वो भी पिंक कलर में लेकिन माधी अगर हम बोले तो माधी में एक कमी है 99% लेकिन एक कमी सिर्फ एक ही बात की कि पल के काली आ गई है इसके इसके पंजी तेकिन उससे ब्रीड में कोई फरक नहीं पड़ता है इसे इंसानों में बहुत सारे मेरे भाई दोस्ते हैं उनको चे उंगलिया होती है एक चीटी उंगली जिसको हम चोटी उंगली बोलते हैं एक्स्रा होती है लेकिन उससे कुछ उनको फरक नहीं पड़ता है उनकी दिन चरिया में और माधी की आईज ब्लैक कलर की है तो पलके भी देखिए उसकी जो आखों के अंदर अगर आप देखेंगे तो ब्लैक डॉट से वैसे उसकी पलके भी है आधी पलके इसकी गुलाब इससे पहले जो दुबाज दिखाएंगे वो भी दिख रहे हैं आपको बाजियों बेचे हुए और यह पैर कैसा लगे आपको यह कल्दुम्में लल्दुम्में कल्परे बेटाक और पाकी जो आभी कपुतर दिखाए आपको कैसा लगे आप जरूर बताएगा आपकी पार्ट में मिलेंगे आपसे आपसे जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए अंदर इश्वास और अफवाव पे बिल्कुल भी भरोसा मत कीजिए अपने दिल की सुनिए यही बोलना चाहूंगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए अपने दोस जीत खागों को इजाज़ दीजिए देखे रही है किंट्स पिजिन को जे हीन जे बाराच जे माराच